ओम शांति। 18 नवंबर 2021 की साकार मुरली से Homework. आज रूहानी सतगुरु हमें बाप दादा की ऑफरिंग लेने के लिए बाप दादा के ऊंच कार्य में मददगार बनने अर्थात खुदाई खिदमतगार बनने के लिए आज वरदान भी दे रहे हैं और समझ भी दे रहे हैं कि अभी तुम्हें संपूर्ण बनना है। तो इन दो बातों को Aaj ki Murli से हम धारणा में लेंगे। संपूर्ण बनने के लिए आज हम अपने चारों सब्जेक्ट का बैलेंस रखेंगे और इसी के आधार पर हम बाबा के दिल पर चढ़ेंगे, बाप और दादा के। तो बाबा ने आज ज्ञान के लिए बोला कि ज्ञान अच्छी रीति धारण करना है, पढ़ाई अच्छी रीति पढ़नी है, क्योंकि पढ़ाई पढ़ने से ही तुम राजा रानी बनेंगे, ऊंच पद पाएंगे। आज मुरली में बताया कि मुरली ज़रूर सुननी है, चाहे शरीर में कोई तकलीफ भी हो तब भी लेट करके भी मुरली सुननी है। तो आज हम ज्ञान के पॉइंट्स का चिंतन करके उसका स्वरूप बनने का अभ्यास करेंगे। योग के लिए बाबा ने कहा कि बाप को याद करने से ही आत्मा पवित्र बनती है, सतो प्रधान बनती है, विकर्म विनाश होते हैं। इसलिए आज बाबा ने कहा माँ मेकम याद करो, बाबा के ख्यालात सारा दिन बुद्धि में चलते रहें। इसको भी हम साधारण याद कहेंगे। अगर हम कर्म करते समय भी बाबा की मुरली का चिंतन कर रहे हैं, बाबा से रूह रिहान कर रहे हैं, बाबा के साथ संबंध का अनुभव कर रहे हैं। धारणा के लिए आज बाबा ने कहा कि तुम्हें श्रीमत पर चलना है। और बाबा ने कहा कि मन का, मन को व्यर्थ बातों में अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। ब्रह्मा बाबा के साथ बेअदबी नहीं करनी है, अर्थात बाबा की कोई भी बात की अवज्ञा नहीं करनी है। और बाबा ने कहा अगर आप सेवा करते हो तो सेवा करते समय कोई अहंकार या कोई नशा ना हो। जब ये बातें आपके जीवन की धारणा बन जाएंगी तो धारणा मूर्त बनकर आप दूसरों को भी धारणा करा सकते हैं। तो सेवा के लिए आज बाबा ने ब्रह्मा बाबा की एग्जाम्पल दी। ब्रह्मा बाबा के समान त्यागी और तपस्वी बन करके जब तुम सेवा करोगे तो आप दूसरी आत्माओं को सहयोगी भी बना सकेंगे और योगी भी बना सकेंगे।
तो त्याग और तपस्या मेरे जीवन में कहाँ तक है? सेवा का शौक भी होना चाहिए, सेवा की युक्तियाँ भी निकालनी है और सेवा का अभिमान भी ना हो। तो सेवा करते समय आज बाबा ने सेवा के लिए बोला, बाप का परिचय देना है, सृष्टि चक्कर के बारे में बताना है, गोला जिसको बोला, और जन्म के बारे में अर्थात सीढ़ी के ऊपर भी समझाना है। तो आज हम सूक्ष्म में भी सेवा कर सकते हैं, स्थूल में भी कर सकते हैं। तन से सेवा, मन से सेवा, धन से और वाणी से, इस तरह अपनी स्थिति से भी सेवा कर सकते हैं। जब इन चारों सब्जेक्ट को हम बैलेंस में रखेंगे तब हम संपूर्ण फरिश्ता बन सकेंगे। याद रखें, हम बाबा से वर्षा लेने के लिए आए हैं, तो संगम का वर्षा है फरिश्ता और भविष्य का वर्षा है विश्व की राजाई। तो इन बातों का बैलेंस रखते हुए आज हम इन बातों को अटेंशन में रखेंगे। ओम शांति।